हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग अपने जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। और अभी तक देखिए हम लोग पढ़ रहे थे कलेक्शन फ्रेमवर्क के बारे में। ओके, तो अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं तो अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था लिंक लिस्ट और अरे डेक के बारे में, जिसमें हमने क्यू और डेक इंटरफेस के बारे में बहुत अच्छी तरह से समझा था। तो अभी आज हम लोग पढ़ने वाले हैं PriorityQueue के बारे में। तो इसको पढ़ने से पहले मेक श्योर कि आप ये सारे वीडियो जरूर देखे हों जो भी हमने जावा पर अपने अपलोड किया था, नहीं तो आपको ये चीज़ें समझने में प्रॉब्लम हो जाएंगी। ओके, तो हम लोग अभी कलेक्शन फ्रेमवर्क पढ़ रहे हैं और यहाँ पर हमने कलेक्शन फ्रेमवर्क पर सेवन वीडियोस को अपलोड कर दिया है। तो मेक श्योर कि आप ये सारे वीडियो जरूर देखे हों, अदरवाइज आप इस जावा की जो पूरी पूरी प्लेलिस्ट है इस प्लेलिस्ट को आप एक्सेस कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर हमने सारे वीडियोस को अपलोड करके रखा है। तो अपने पिछले वीडियो में हमने अरे डेक और लिंक लिस्ट क्लास के बारे में समझा था। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं PriorityQueue के बारे में, राइट। तो हमारे पास जो ये PriorityQueue है, ये अगर, अगर आप यहाँ पर देखें तो ये हमारे क्यू इंटरफेस को ही इम्प्लीमेंट्स कर रहा है। तो हमने लिंक लिस्ट को समझा था और इसको हमने इम्प्लीमेंट किया था एक नॉर्मल क्यू की तरह, जिसमें क्या होता है first in first out property को जो फॉलो करता है उसको हमने इम्प्लीमेंट किया था। और फिर हमने अरे डेक को समझा था, जिसमें हमने देखा था कि हम ये एक स्पेशल टाइप का क्यू होता है जिसमें हम इंसर्शन एंड डिलीशन दोनों एंड पर परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये चीज़ हमने पिछले वीडियो में समझी थी। अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं PriorityQueue के बारे में। तो PriorityQueue में होता क्या है एक्चुअली कि जब भी हम लोग यहाँ पर इंसर्शन या डिलीशन करते हैं तो प्रायोरिटी के बेसिस पर होता है। जैसे क्यू में सिंपली क्या होता है, आप मान लीजिए प्रायोरिटी डिफाइन करना चाहते हैं। प्रायोरिटी मतलब जैसे आप कहीं टिकट काउंटर पे जाइए तो वहाँ पर आपको लाइन लगाना पड़ता है ना, लेकिन कोई ऐसा पर्सन आ जाए जिसकी प्रायोरिटी अधिक है, प्रायोरिटी इन द सेंस उसकी पावर मान लीजिए पोजीशन कुछ दूसरी है, तो उसको पहले प्रायोरिटी दी जाती है, उसका काम पहले किया जाता है और उसके बाद नॉर्मल लोगों का काम किया जाता है, राइट। तो उसी तरह से यहाँ पर PriorityQueue होता है कि इसमें जो हम एलिमेंट्स को इंसर्ट करते हैं तो उनकी हम जो एलिमेंट्स हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं उनकी हम कुछ प्रायोरिटी दे सकते हैं और उन प्रायोरिटी के बेसिस पर ही कहाँ पर वो एलिमेंट्स इंसर्ट होगा ये डिसाइड किया जाएगा और कौन सा एलिमेंट डिलीट होगा ये भी डिसाइड किया जाएगा प्रायोरिटी के बेसिस पर। तो अभी जो हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो अगेन हमारे पास एक प्री डिफाइंड क्लास है PriorityQueue नाम से, इसके अंदर कई सारे प्री डिफाइंड फंक्शंस होंगे, उन फंक्शंस को हम कॉल कर लेंगे सिंपली और हमारा काम हो जाएगा यहाँ पर। लेकिन अगर आप एक्चुअली में इस PriorityQueue को किस तरह से इंप्लीमेंट करना है आप उसकी फील लेना चाहते हो तो आप हमारे इस डेटा स्ट्रक्चर वाले कोर्स, कोर्स को देखो जिसमें हमने PriorityQueue को इंप्लीमेंट किया था। मैं आपको यहाँ पर एक बार दिखा देता हूँ। हमने यहाँ पर देखिए PriorityQueue लास्ट में हमने यहाँ से स्टार्ट किया था, तो हमने फाइव वीडियोस को अपलोड किया था। तो यहाँ पर हमने PriorityQueue को इंप्लीमेंट किया था जिसमें हर एक फंक्शन की कोडिंग हमने खुद से लिखा था। तो अगर आपको एक्चुअली में कोडिंग सीखना है और अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रांग करना है तो आप जरूर यहाँ पर आओ और अपने लॉजिक बिल्डिंग का जो कॉन्सेप्ट है उसका थोड़ा सा इंप्रूव कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर हम लोग हर एक फंक्शन की कोडिंग खुद से करेंगे। अब क्योंकि यहाँ पर ये क्लास PriorityQueue हमें मिल जाती है, ये प्री डिफाइंड क्लास है, तो सिंपली हम इसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे और फंक्शन को यार कॉल कर लिया करेंगे बस। ओके, तो इसमें बहुत ज़्यादा खास कुछ सीखने जैसा होता नहीं है। फिर भी अभी हम लोग यहाँ पर बताएंगे PriorityQueue को किस तरह से हम लोग यूज करेंगे अगर हमारे पास कोई भी कस्टम क्लास हो तो। अक्सर ये लोग नहीं बताते हैं, राइट। तो आप इस वीडियो को पूरा देखना। तो हमने एक यहाँ पर क्लास बनाई है बर्नर क्लास, और इसके अंदर हमने दो मेंबर्स बनाए हैं, प्राइवेट आईडी एंड कलर। तो सिंपली मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या कर लेता हूँ यार, यहाँ पर मैं सोर्स में चलता हूँ। सोर्स में जाने के बाद यहाँ पर मैं कंस्ट्रक्टर बना लेता हूँ। कंस्ट्रक्टर मैं एक बना ही लेता हूँ, चलिए कोई बात नहीं। ओके, तो यहाँ पर हमने एक कंस्ट्रक्टर बना लिया है डिफॉल्ट वाला, और एक कंस्ट्रक्टर मैं फील्ड का यूज करके बना लेता हूँ सिंपल। ये हमने कंस्ट्रक्टर बना लिए, और मैं गेटर्स और सेटर्स भी जल्दी से जनरेट कर लेता हूँ। मैंने गेटर्स और सेटर्स बना लिए। गेटर्स और सेटर्स बनाने के बाद मैं यहाँ पर एक टू स्ट्रिंग मेथड भी बना लेता हूँ। ओके, तो ये देखिए हमने टू स्ट्रिंग मेथड भी बना लिया, राइट। तो हमारे पास एक टू स्ट्रिंग मेथड आ गया यहाँ पर, और अब हम इसमें कुछ काम नहीं करेंगे, हमने बना लिया है। अब हमने एक और दूसरी क्लास बनाई हुई देखिए यहाँ पर PriorityQueue example नाम से, और इसके अंदर हम लोग अपना काम करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो हमारे पास PriorityQueue है क्लास, उसका हम लोग पहले ऑब्जेक्ट बनाते हैं। ओके, तो हम लोग ऑब्जेक्ट बनाएंगे, कैसे बनाएंगे ऑब्जेक्ट, लिखेंगे priority P R I O R I T Y PriorityQueue, ये यहाँ पर है हमारे पास PriorityQueue. तो इसको हम सिंपली ये कर देंगे। और अभी हम लोग ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे प्रीमिटिव के साथ में। हमने लिखा है इंटीजर, तो यहाँ पर हम लोग इंटीजर टाइप की वैल्यूज के साथ में ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो ये बहुत सिंपल है, लेकिन जब हम ऑब्जेक्ट के साथ में अपनी इस बर्नर क्लास के ऑब्जेक्ट के साथ में ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो वहां पर आप एक्चुअली में कुछ सीखोगे। ओके, तो मैं यहाँ पर पी क्यू पी क्यू नाम से बना लेता हूँ एक ऑब्जेक्ट, और न्यू लिख करके PriorityQueue मैं इस तरह से यहाँ पर बना लेता हूँ। हमने बना लिया। अब सिंपली हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, आप एलिमेंट्स को ऐड करना है। तो सिंपली अगेन आपने पिछले वीडियो में पढ़ा था, हमारे पास ऑफर, पोल एंड पीक तीन फंक्शन होते हैं ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए, राइट। तो हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो हम लोग क्या करेंगे, एलिमेंट्स को ऐड करना है तो हम लोग P Q dot offer function को यहाँ पर ऑफर फंक्शन को यहाँ पर कॉल कर लेंगे, और इसमें लेट से हम वैल्यू पास कर दे रहे हैं टेन। ओके, और उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर कई सारे डुप्लीकेट्स बना लेता हूँ, मतलब कि इसी रो को कॉपी कर देता हूँ और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फाइव, यहाँ पर मैं कर देता हूँ लेट से थर्टी, और यहाँ पर मैं कर देता हूँ लेट से ट्वेंटी, और यहाँ पर मैं लेट से वैल्यू कर देता हूँ वन। तो हमने इतने सारे एलिमेंट्स को, इतने सारे इंटीजर टाइप की वैल्यूज को ऐड कर लिया है, ठीक है।
हमने एक ब्रैकेट डिलीट कर दिया था, ओके क्या कर दिया हमने, तो हमने एक और हमें ब्रैकेट चाहिए, मैंने डिलीट कर दिया था गलती से, ओके राइट, ठीक है। आई होप कि अब आपको सारी चीज़ समझ में आएंगी अच्छे से। सॉरी मैं थोड़ा सेट कर लेता हूँ, मैं एडिटिंग ज़्यादा करता नहीं, ठीक है। तो अभी हमारे पास यहाँ पर आप समझिए कि हमारे पास इसने हमने हमने पांच एलिमेंट्स को यहाँ पर क्या किए हैं, ऐड कर लिए हैं। अब अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करूँ तो आपको क्या लग रहा है, हमें क्या आउटपुट मिलने वाला है। जैसे आपने पहले देखा था कि जिस भी आर्डर में हम लोग जहाँ पर भी इंसर्ट करते थे वहाँ पर वो सारी चीज़ें हुआ करती थी, उसी आर्डर में मेंटेन हुआ करती थी। लेकिन क्योंकि अब ये प्रायोरिटी है, PriorityQueue है, तो बाय डिफॉल्ट ये क्या करता है, जो जो सबसे छोटी वैल्यू होती है उसको वो हाई प्री हाई प्रेफरेंस देता है, उसकी प्रायोरिटी हाई कंसीडर की जाती है अगर वैल्यू छोटी है तो। तो इसमें क्या होगा अभी आप समझिए, जैसे ही मैं रन करूंगा ये जो वन है, जो वैल्यू वन है वो सबसे पहले आएगी, क्योंकि इसकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा कंसीडर की जा रही है। मैं रन करता हूं प्रोग्राम को अपने, और यहां पर आप, आप आउटपुट को देखिए तो सबसे पहले यहां पर क्या है, वन है, और वन के आगे मत देखिए, उसके आगे कुछ भी हो सकता है। जिस तरह से यहाँ पर ऑपरेशन परफॉर्म किया जा रहा है वहां पर बेसिकली क्या होगा, आप जो हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पर हम लोग रख रहे हैं, वैल्यू रख रहे हैं, उनका कंपैरिजन होता है, है ना। कंपैरिजन होने के बाद कई सारे कंपैरिजन होते होंगे। जब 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 हम वैल्यू इंसर्ट करते हैं तो वहां पर कंपैरिजन होता होगा, इंटरनली कुछ कुछ तरीके से एक्शन परफॉर्म किया जाता होगा और प्रायोरिटी के बेसिस पर इन एलिमेंट्स को इंसर्ट किया जाता होगा। तो आपको फोकस करना है जो सबसे छोटा वाला एलिमेंट्स है, यहाँ पर वन, वो सबसे टॉप पर है, सबसे पहले है, वो सबसे पहले है, ये आपको यहाँ पर देखना है। इसके आगे क्या चल रहा है, वो असेंडिंग या डिसेंडिंग आर्डर, उसको हमें ध्यान में नहीं रखना है, राइट। तो हमें सबसे पहले वाले एलिमेंट्स को देखना है, जो छोटा है वो क्या है, वन है। तो यहाँ पर जब वैल्यू छोटी होगी तो उसको हाई प्रायोरिटी माना जाएगा, इसीलिए उसको सबसे पहले मेंटेन किया गया है। इसका मतलब कि अगर अब हम कोई एलिमेंट्स को क्या करेंगे, अगर हम पोल करेंगे, डिलीट करेंगे, तो वो वन पोल होगा, वन ही डिलीट होगा। इस तरह से ये काम करता है। जैसे मान लीजिए अगर मैं एक एलिमेंट्स को और इंसर्ट कर दूं और यहाँ पर मैं कहीं मिडिल में ही यहाँ पर कॉल करके इसमें मैं जीरो पास कर देता हूँ। अब बताइए सबसे छोटी वैल्यू हमारे पास क्या है, जीरो है, तो सबसे पहले जीरो आ जाएगा। छोटी वैल्यू मतलब हाई प्रायोरिटी, यहाँ देखिए जीरो आ गया। और इसके अगर आगे आप देखें तो यहाँ वन बीच में है और फाइव पहले आ गया है। तो ये आप मत सोचें कि ये ये जो बढ़ता हुआ क्रम है, असेंडिंग आर्डर है, उसमें एलिमेंट्स को क्या कर रहा है, रख रहा है, ऐसा नहीं है। तो आपको पहले वाले को देखना है। तो अभी यहाँ पर जीरो सबसे पहले है, तो अगर मैं पोल करूं, मतलब कि एलिमेंट्स को वहां से डिलीट करूं, तो वो जीरो पोल होगा। तो अगर मैं अब P Q dot poll function को कॉल करूं तो कौन सा पोल होगा, वो जीरो पोल होगा। और जो वैल्यू पोल होगी, जो एलिमेंट्स डिलीट किया जाएगा वो रिटर्न होगा, उसको मैं यहाँ से प्रिंट भी कर देता हूँ।
ओके, इस तरह से तो मैं फिर से रन करता हूं और देखिए कि यहाँ से जीरो पोल हो गया है। और पोल होने के बाद अगर मैं फिर से अपने PriorityQueue को प्रिंट करूं तो जीरो हट जाएगा, जीरो अब नहीं रहेगा। अगर जीरो नहीं रहेगा तो इन सब में अगर जीरो नहीं है तो सबसे छोटा वाला एलिमेंट्स कौन होगा, वन होगा, तो वन फिर से सबसे पहले पोजीशन पर मेंटेन कर लिया जाएगा। और देखिए यहाँ पर वन मेंटेन हो गया है। फिर से अगर मैं पोल करूं और पोल करने के बाद प्रिंट करूं तो बताइए यहाँ से वन पोल होगा, यहाँ से क्या पोल हुआ था, है ना, यहाँ से जीरो पोल हुआ था और यहाँ से क्या पोल होगा, वन पोल होगा, राइट, क्योंकि वन सबसे छोटा बचेगा। तो जो अगर, अगर ये दोनों पोल हो गए तो इन सब में छोटा एलिमेंट्स कौन सा है, फाइव है, तो फाइव सबसे पहले आ जाएगा, आप देखना, राइट। तो देखिए ये सबसे पहले था और जीरो पोल होने के बाद इन सब में छोटा एलिमेंट्स वन था तो वन सबसे पहले आ गया, और जब हमने वन को पोल कर लिया तो इन सब में छोटा एलिमेंट फाइव था तो वो फाइव फिर से सबसे पहले पर मेंटेन हो गया। तो इस तरह से ये PriorityQueue काम करता है। तो जिसकी वैल्यू सबसे छोटी उसकी हाई प्रायोरिटी मानी जाएगी। और इसी तरह से हमारे पास पीक फंक्शन होता है। अगर मैं पीक फंक्शन को यहाँ से कॉल करूँ तो पीक फंक्शन क्या करता है आपको पता है, पहले ही मैं बता चुका हूँ। ये जो नेक्स्ट एलिमेंट्स पोल होने वाला है उसको बताता है। तो अभी सबसे टॉप पर कौन है, यहाँ पर फाइव है, तो फाइव ही पोल होने वाला होगा। अगर मैं पोल करूंगा तो फाइव पोल होगा, तो पीक वही एलिमेंट को बताता है, इसलिए यहाँ पर फाइव प्रिंट हुआ है। तो इस तरह से तीन ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं, ऑफर, पोल एंड पीक, और इन सब की वर्किंग आपको पता है। तो PriorityQueue में क्या होता है कि अगर छोटा एलिमेंट्स है तो उसको हाई प्रायोरिटी, उसकी प्रेफरेंस हाई दी जाएगी, हाई प्रायोरिटी माना जाएगा और उसको, उसको पहले मेंटेन किया जाएगा वैल्यू के बेसिस पर, और वही सबसे पहले पोल होता है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे जो बड़ी वैल्यू है उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा करनी है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जब आप यहाँ पर PriorityQueue बना रहे हो यहाँ पर, तो इसके कंस्ट्रक्टर में आपको एक कंपैरेटर पास करना होता है। अब कंपैरेटर कैसे पास करना पड़ेगा, मैंने आपको पहले ही एक इंटरफेस के बारे में बताया था, इनफैक्ट दो इंटरफेस के बारे में आपको बताया था, कंपेरेबल और कंपैरेटर इंटरफेस। तो आई होप कि आपने वो वाला वीडियो देखा होगा। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर अपने इस प्लेलिस्ट में ले चलता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो, वो चीज़ें कंपेरेबल और कंपैरेटर इंटरफेस हमने सीखा था, ये कलेक्शन फ्रेमवर्क के ही अंतर्गत सीखा था हमने, है ना। और यहाँ पर देखिए हमने बताया था sorting in collection, comparable and comparator interface के बारे में पढ़ा था। आई होप आपने ये देखा था, क्योंकि अभी मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ जब मैं कस्टम क्लास के साथ में PriorityQueue को यूज़ करूँगा। ओके, तो यहाँ पर मैं इसको क्लोज करता हूँ। तो यहाँ पर एक हमारे पास जो कंपैरेटर इंटरफेस है उसके अंदर, जो इंटरफेस है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड का डिक्लेरेशन है, इसीलिए उसको हम फंक्शनल इंटरफेस भी बोलते हैं। तो जो वो, और इंटरफेस कौन, नाम क्या है, कंपैरेटर इंटरफेस है। तो मैं, मैं एक काम करता हूँ, आ, हमारे पास ये कंपैरेटर है, आ, ये इंटरफेस का नाम है कंपैरेटर डॉट, इसके अंदर एक फंक्शन होता है रिवर्स ऑर्डर, आप उसको कॉल करिए, राइट। आपको क्या करना है, आपको एक रिवर्स ऑर्डर जो फंक्शन होता है कंपैरेटर के अंदर, आपको उसको कॉल करना है, ठीक है, ओके। तो आपको क्या करना है, इस कंपैरेटर इंटरफेस के अंदर एक स्टेटिक फंक्शन है, ध्यान रखना ये एक स्टेटिक फंक्शन है, राइट। इसको आपको कॉल करना है जो कंपैरेटर रिटर्न करेगा। तो यहाँ पर जब कंपैरिजन होगा ना सॉर्टिंग के लिए, जो भी अपना फंडा होता है, क्योंकि एलिमेंट्स को प्रायोरिटी के बेसिस पर सबसे पहले मेंटेन किया जाता है, तो डेफिनेटली वहां पर कुछ ऑपरेशंस हो रहा होगा ना सॉर्टिंग का, राइट, सॉर्ट और स्वैपिंग वैपिंग हो रही होगी, तो हमें रिवर्स ऑर्डर फंक्शन को कॉल कर लेना है। तो बेसिकली जो ये कंपैरेटर रिटर्न कर देगा। अब जब यहाँ पर कंपैरेटर जो रिटर्न होगा तो वो क्या करेगा, एलिमेंट्स को फिर रिवर्स ऑर्डर में सॉर्ट करेगा। पहले क्या कर रहा था, छोटे वाले एलिमेंट को सबसे पहले मेंटेन कर रहा था, तो अभी वो क्या करेगा, बड़े वाले एलिमेंट को सबसे पहले मेंटेन करेगा। तो अगर मैं यहाँ पर अभी इस समय अगर हमारे पास ये सारे एलिमेंट्स है, सबसे बड़ा एलिमेंट्स कौन सा है, थर्टी है, तो यहाँ पर जब मैं प्रिंट करूंगा तो थर्टी सबसे पहले होगा। अगर थर्टी सबसे पहले होगा तो यहाँ पर पोल करने पर थर्टी पोल होगा, राइट। और फिर थर्टी अगर पोल होगा तो उसके बाद सबसे बड़ा एलिमेंट ट्वेंटी बचेगा, तो यहाँ पर फिर क्या पोल होगा, ट्वेंटी पोल होगा, है ना। मैं यहाँ से प्रोग्राम को रन करता हूँ, देखिए यहाँ पर थर्टी सबसे पहले आ गया है, आगे का आपको नहीं देखना है, तो थर्टी पोल हो गया। थर्टी पोल होने के बाद इन सब में बड़ा कौन सा है, ट्वेंटी, तो ट्वेंटी सबसे पहले मेंटेन हो गया। फिर ट्वेंटी को हमने पोल कर लिया तो इन सब में बड़ा कौन सा है, टेन, तो टेन सबसे पहले मेंटेन हो गया है। और हमने जब पिक किया तो टेन बता रहा है वो, राइट। तो इस तरह से आप comparator dot reverse order function को क्या कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, अगर आपको प्रायोरिटी बड़े वाले की ज्यादा सेट करनी है तो। अब यहाँ पर हम लोग मेन काम समझने वाले हैं। अभी जो सबसे इंपॉर्टेंट काम हम लोग समझते हैं वो हम अगर हम लोग इसको यूज करें अपने प्रायोरिटी, PriorityQueue जो है हमारे पास, उसको अगर हम यूज करें कस्टम क्लास के साथ में तो कैसे काम करेगा। तो अभी देखिए हमने क्या बताया कि जब भी हम लोग एलिमेंट्स को इंसर्ट करते हैं तो जो प्रायोरिटी होती है उसके बेसिस पर एलिमेंट्स को सबसे पहले पोजीशन पर मेंटेन किया जाता है। अब बताइए मेंटेन करने के लिए क्या हो रहा होगा, सिंपल सी बात है यार, सॉर्टिंग वगैरह का कॉन्सेप्ट वहां पर यूज हो रहा होगा, क्योंकि कंपैरिजन हो रहे होंगे ना, तभी तो आप छोटे वाले एलिमेंट्स को या बड़े वाले एलिमेंट्स को पहले मेंटेन कर पा रहे हो, तो कंपैरिजन हो रहा है बेसिकली वहां पर, राइट। अब चलिए अगर मैं कोई यहाँ पर PriorityQueue इस तरह से बनाऊं, मैं इसको कॉपी कर लेता हूं, मैं इसको कॉपी करता हूं, मैं एक दूसरा PriorityQueue बनाता हूं और यहाँ पर मैं इसको वन कर लेता हूं और यहाँ से मैं ये जो रिवर्स ऑर्डर हमने कॉल किया था इसको मैं हटा देता हूं, ठीक है। अब जो ये हमारे पास बर्नर क्लास है, मैं इसके कई सारे ऑब्जेक्ट पहले बना लेता हूँ, ओके। मैं ऑब्जेक्ट बना मैं लिखता हूँ burner B one equal to new न्यू बर्नर यहाँ से इस तरह से। और मैं क्या करता हूँ, इसमें वैल्यू पास कर देता हूँ कंस्ट्रक्टर के टाइम पर ही, तो सेवन जीरो डबल सेवन मैं करता हूँ, ये हमारा आईडी हो गया। और मैं कलर देता हूँ यहाँ पर, लेट से ब्लैक दे देता हूँ कलर, ओके। और मैं कई सारे बना लेता हूँ यहाँ पर, तो सिंपली मैं इसको डुप्लीकेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं लेट से वन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं जीरो कर देता हूँ, यहाँ पर मैं सिक्स कर देता हूँ और यहाँ पर मैं एट कर देता हूँ इस तरह से। और इसको मैं ब्लैक की जगह पर रेड कर देता हूँ, इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ, इसको मैं व्हाइट कर देता हूँ और इसको मैं क्या कर देता हूँ, ऑरेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो हमने क्या किया, कलर दे दिया और ऑब्जेक्ट का नाम बिल्कुल मुझे चेंज करना पड़ेगा, तो B one, B two, B three, B four and B five मैं यहाँ से कर लेता हूँ। और मैं क्या एक काम करता हूँ कि अपने इन सारे ऑब्जेक्ट्स को अब मैं अपनी इस पी क्यू वन में ऐड करता हूँ, जो हमारे पास PriorityQueue है उसमें मैं ऐड करता हूँ। ऐड करने के लिए मुझे ऑफर फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा, राइट। तो ऑफर बी वन कर देता हूँ और उसके बाद मैं इसको डुप्लीकेट कर देता हूँ और यहाँ पर मुझे बी टू को ऐड कर देना है, यहाँ पर बी थ्री को ऐड कर देना है, यहाँ पर बी फोर को ऐड कर देना है और यहाँ पर बी फाइव को ऐड कर देना है, ठीक है। हमने सबको यहाँ पर क्या किया, ऐड कर दिया ऑफर फंक्शन को कॉल करके। अब यहाँ पर क्या कर रहा है, the method offer integer, okay हाँ देखिए हमने यहाँ पर एक मिस्टेक किया है। जब हमने यहाँ पर PriorityQueue को बनाया तो यहाँ पर इंटीजर टाइप थोड़ी ना हम रखेंगे, हम लोग बर्नर रखेंगे, है ना। यहाँ पर हम लोगों को बर्नर पास करना पड़ेगा क्योंकि हम बर्नर टाइप के ऑब्जेक्ट को अब रख रहे हैं। और देखिए हमारी एरर यहाँ से चली गई है। अब बताइए अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करूं, अब आपको यहाँ पर समझना है, अगर मैं यहाँ पर system dot out dot println लगाता हूँ और मैं अपने PriorityQueue इसको मैं यहाँ से प्रिंट करता हूँ तो आउटपुट क्या आएगा। जैसा हमने पहले देखा था कि जब हम लोग यहाँ पर प्रिंट कर रहे थे, यहाँ पर प्रिंट कर रहे थे तो जो सबसे छोटा वाला एलिमेंट था, अभी क्योंकि हमने यहाँ पर रिवर्स ऑर्डर फंक्शन को कॉल करके पास कर दिया कंपैरेटर, तो अभी ये क्या करेगा, बड़ा वाला जो सबसे एलिमेंट है उसको सबसे पहले मेंटेन करेगा। तो यहाँ पर या तो सबसे छोटे या तो सबसे बड़े वाले वैल्यू को सबसे पहले पोजीशन पर मेंटेन किया जा रहा था। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर प्रॉब्लम आप समझिए क्या है कि जो ये हमारा बर्नर है इसके अंदर क्या है, दो मेंबर्स हैं, आईडी है और कलर है। तो किसके बेसिस पर एलिमेंट्स की सॉर्टिंग की जानी है, यहाँ पर जो हमारा ये आईडी है वो कंफ्यूज हो जाएगा, बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएगा, है कि नहीं। क्योंकि यहाँ पर जब वो एलिमेंट, जैसे यहाँ पर देखिए अगर हम आईडी की बात करें तो सबसे छोटी वाली आईडी यहाँ पर सेवन जीरो डबल सेवन है, तो या तो इसको सबसे पहले रखना चाहिए, या अगर हम कलर के बेसिस पर बात करें तो सबसे पहले कौन आएगा, मान लीजिए बी आएगा, ब्लैक आएगा, तो ब्लैक वाले को सबसे पहले रखना चाहिए। तो यहाँ पर जो ये हमारा अब आईडी है वो कंफ्यूज हो जाएगा वो आपको बोलेगा कि आपको बताना पड़ेगा कि हम किस बेसिस पर प्रायोरिटी को डिसाइड करें। ये तो आपको बताना पड़ेगा ना किस बेसिस पर प्रायोरिटी को डिसाइड करें, और फिर उसी प्रायोरिटी के बेसिस पर हम लोग इन एलिमेंट्स की जो हमारा जो आपने ऑब्जेक्ट्स दिए उनकी हम सॉर्टिंग करेंगे। तो यहाँ पर जब मैं प्रिंट करूंगा तो एक्चुअली में वो इन ऑब्जेक्ट्स की सॉर्टिंग अभी के लिए नहीं कर पाएगा, और नहीं कर पाएगा तो ये क्या करेगा, एरर को जनरेट कर देगा। ठीक है, अब एरर को अगर जनरेट कर देगा तो फिर उसका फंडा क्या है, मैं एक बार प्रोग्राम को रन करता हूँ, ऊपर आप मत देखना, आप नीचे देखो, राइट। नीचे यहाँ पर देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि क्लास कास्ट एक्सेप्शन। ये एक्सेप्शन तब आती है जब एक क्लास को किसी दूसरे क्लास में हम लोग कास्ट यानी कास्टिंग नहीं कर पा रहे हैं। अब कास्टिंग आपको पता है क्या कह रहा है कि जो आपके पास जो ये बर्नर क्लास है इस पैकेज के अंदर can not be cast to, हम लोग उसको कास्ट नहीं कर सकते इस कंपेरेबल इंटरफेस में। देखिए कंपेरेबल इंटरफेस है और कंपेरेटर भी इंटरफेस है, इसीलिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम लोग यूज करने वाले हैं। तो मेक श्योर कि आप ये वाला जो वीडियो था sorting in collection framework, sorting in collection comparable and comparator interface, तो अगर आपने सॉर्टिंग कॉन्सेप्ट वहां पर पढ़ा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि हमें करना क्या है। तो बेसिकली यहाँ पर इधर क्या आ रही है, क्या कह रहा है कि जो आपकी ये क्लास है इसको हम कंपेरेबल टाइप में कास्टिंग नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन वो कंपेरेबल टाइप में कास्ट ही क्यों कर रहा है हमारे इस क्लास को, क्योंकि उसे कंपैरिजन करना है। समझ में बात आई, कंपैरिजन करेगा तभी तो वो डिसाइड कर पाएगा कि कौन से वाले ऑब्जेक्ट को हम पहले रखें सबसे पहले, है ना। हाँ बिल्कुल। तो अगर आपने वो वाला वीडियो देखा है तो अब आपको आगे समझ में आ गया होगा कि हमें क्या करना है। नहीं देखा है तो बाद में जाके देख लेना। अभी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस क्लास, जो ये हमारी क्लास है, इसको हमें कंपेरेबल टाइप में बता बनाना पड़ेगा। जो कंपेरेबल की प्रॉपर्टीज हैं वही सारी की सारी प्रॉपर्टी हमारे इस बर्नर क्लास में भी होनी चाहिए, तभी वो हमारे इस बर्नर क्लास को एक कंपेरेबल में कास्ट कर पाएगा कंपैरिजन के लिए। तो यहाँ पर सिंपली हम लोग क्या कर देंगे, ये जो हमारी क्लास है इंप्लीमेंट्स कर लेगी। किसको इंप्लीमेंट्स कर लेगी, कंपेरेबल को। तो लिखे C O M P A R A, comparable को क्या कर लेगी, इंप्लीमेंट्स कर लेगी। और जो यहाँ पर टी लिखा हुआ है इसको हम बर्नर बना देंगे, ठीक है। और बर्नर बनाने के बाद ये क्योंकि एक इंटरफेस है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक मेथड का डिक्लेरेशन है, तो उसकी हमें क्या करनी पड़ेगी, ओवरराइडिंग करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर सिंपली मैं माउस लाऊंगा और ऐड अनइम्प्लीमेंटेड मेथड में क्लिक करता हूँ, सबसे नीचे आता हूँ, देखिए उसने कंपेयर टू मेथड को ओवरराइड कर लिया है।
अब इस कंपेयर टू मेथड के अंदर से हमें या तो जीरो या तो वन या तो माइनस वन रिटर्न करना पड़ता है, ये आपको पता होगा। इस वाले वीडियो में हमने बहुत डिटेल में बात किया था, देखिए 47 मिनट का वीडियो है ये, तो आप इसकी इंपॉर्टेंस को समझ सकते हैं और इसके बाद जा करके आप ये वाला वीडियो जरूर देखो। तो यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको कंपैरिजन करना पड़ेगा और उसके बेसिस पर हमें जीरो या तो वन या तो माइनस वन रिटर्न करना पड़ेगा। तो फिलहाल अब हम लोग आईडी का कंपैरिजन करेंगे। तो हम लोग क्या बोल रहे हैं कि जो ये हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं उनके आईडी के बेसिस पर इनकी प्रायोरिटी को डिसाइड करो। तो जिस ऑब्जेक्ट के लिए ये वाला फंक्शन कॉल होगा उसका कंपैरिजन जो ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर पास हो रहा है उसके साथ में करना है। तो आईडी से कंपैरिजन करना है तो जिस जिस ऑब्जेक्ट के लिए ये वाला फंक्शन कॉल होगा उसकी आईडी हम लोग दिस का यूज करके पा सकते हैं, दिस डॉट आईडी। अगर ये बराबर है, अगर ये बराबर है ओ डॉट आईडी की, अगर ये बराबर है तो मैं यहाँ पर इफ लिखता हूँ, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो फिर उनकी सॉर्टिंग ना करो, है ना, तो रिटर्न जीरो कर दो। अदरवाइज अगर दिस डॉट आईडी अगर ये बड़ी, दिस डॉट आईडी अगर ये बड़ा है ओ डॉट आईडी से, अगर ये बड़ा है ओ डॉट आईडी से तो वन को रिटर्न करो, अदरवाइज माइनस वन को रिटर्न करो और जो कुछ भी आए उसे ही रिटर्न कर दो, है ना। तो हमने क्या किया यहाँ पर आप समझ लीजिए, सिंपल, अगर आईडी बराबर है तो सॉर्ट मत करो, अगर ये वाली आईडी बराबर है तो वन को रिटर्न करो, मतलब उसको बड़ा कंसीडर किया जाए, है ना। तो अब अगर मैं राइट, तो अगर अब मैं आके अपने प्रोग्राम को रन करूं यहाँ पर, तो जो आईडी सबसे छोटी है सेवन जीरो डबल सेवन वो पहले मेंटेन किया जाएगा। मैं यहाँ पर रन करता हूँ और यहाँ पर देखिए जो आईडी सेवन जीरो सेवन है ये वाली, ये पहले मेंटेन की गई है और हमें पहले वाले से ही मतलब है, है ना। तो अगर मैं इस टाइम पर अगर मैं पोल करूं तो कौन सा वाला डिलीट होगा, सेवन जीरो डबल सेवन वाला ही क्या होगा, बिल्कुल पोल होगा। तो मैं यहाँ पर P Q one dot poll function को कॉल करता हूँ और पोल फंक्शन को कॉल करने के बाद मैं फिर से अपने क्यू को प्रिंट कर देता हूँ। तो ये सेवन जीरो सेवन वाला, सेवन जीरो सेवन जीरो पोल हो जाएगा, सबसे छोटा कौन बचेगा, सेवन जीरो सेवन वन, तो ये सबसे पहले मेंटेन कर लिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पहले ये वाला है, इसको हमने पोल कर दिया, ये डिलीट हो गया, तो अभी सेवन जीरो सेवन वन वाला यहाँ पर आ गया है, राइट। और राइट समझ में आ गया आपको। और अगर मैं पी किसी तरह से दिखाऊं पीक फंक्शन को, तो कौन सा वाला डिलीट होगा, सेवन जीरो सेवन वन वाला जो सबसे टॉप पर होगा। तो सबसे टॉप पर यहाँ पर क्या है, सेवन जीरो सेवन वन, तो यही यहाँ पर दिखा रहा है। अब आई होप आपको दोस्तों समझ में आ गया होगा किस तरह से हम लोग PriorityQueue को अपनी किसी कस्टम क्लास के साथ में यूज कर सकते हैं। तो जैसा हमने देखा कि यहाँ पर बेसिकली सॉर्टिंग की जाती है ऑब्जेक्ट की, ताकि हम प्रायोरिटी के बेसिस पर एलिमेंट्स को सबसे पहले मेंटेन कर सकें। और ऐसा करने के लिए जब हम अपने प्रीमिटिव के साथ में ऐड कर काम करते हैं तो ऑलरेडी उसको पता होता है किस तरह से सॉर्टिंग वगैरह करना है, लेकिन जब हम कस्टम क्लास की बात करते हैं तो वो नहीं कर पाएगा, और नहीं कर पाएगा इसलिए जो हमारी ये कस्टम क्लास होती है ये इंप्लीमेंट्स करेगी कंपेरेबल इंटरफेस को, और इसके अंदर जो एक और एक कंपेयर टू मेथड उसकी ओवरराइडिंग करनी पड़ेगी, और यहाँ से आपको कंपैरिजन करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि आईडी के बेसिस पर आप प्रायोरिटी डिसाइड करो। अगर आप यहाँ पर कलर के बेसिस पर प्रायोरिटी डिसाइड करना चाहते हो तो क्या करना पड़ेगा, कलर का कंपैरिजन रिटर्न करना पड़ेगा। अब कलर यहाँ पर जो हमने लिया वो स्ट्रिंग टाइप का लिया है, तो ये बहुत ईजी हो गया। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे क्या, this dot colour dot compare to O dot colour, right. अब ये स्ट्रिंग को कंपेयर करने के लिए हमारे पास स्ट्रिंग के अंदर फंक्शंस हैं, तो हम फंक्शन को कॉल कर लेंगे। ये कंपेयर टू स्ट्रिंग क्लास से आया है, राइट। अब अगर आईडी को कंपेयर करना था तो इस तरह से हमने किया था, अब स्ट्रिंग को कंपेयर करना है तो हम इस तरह से करेंगे और हम सेव कर दे रहे हैं। सेव करके जैसे ही मैं यहाँ पर रन करता हूँ तो बताइए ब्लैक वाला जो होगा वो सबसे पहले आएगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए जो ये ब्लैक वाला है पहले आ गया है। अभी देखिए यहाँ पर ये आईडी के बेसिस पर कंपेरिजन नहीं करेगा, कलर के बेसिस पर करेगा। तो ब्लैक पहले आ गया तो ब्लैक पीक हो गया। ब्लैक अगर पीक हो गया तो बचे हुए अगर ये ब्लैक नहीं है तो इन सब में सबसे पहले कौन आएगा, साइज से क्या आएगा। अब आप ए बी सी डी कर लो यार, तो यहाँ से शायद से ग्रीन आएगा। तो ये देखिए ग्रीन वाला आ गया, जब हमने पिक किया तो ये ग्रीन वाला बता रहा है। तो इस तरह से काम करता है। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो आप ये वाला वीडियो जरूर देखो, कंपेरेबल एंड कंपेरेटर इंटरफेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो thank you so much, bye bye.